Hello and welcome back dear students. Last session में हम लोगों ने सिनेरियोज क्रिएट करना सीखा था और उसका मैंने आपको पर्पज़ भी बताया था किस पर्पज़ से हम लोग यूज करते हैं Scenario को, यानी कि what if analysis अगर आपको करना है, ओके, then हम लोग Scenario यूज करते हैं, उसको क्रिएट कैसे करते हैं। फर्दर अगर आपने एक से ज़्यादा सिनेरियोज क्रिएट किए हैं देन नेविगेशन ऑप्शन में जाके हम कैसे एक Scenario से दूसरे Scenario में स्विच कर सकते हैं, उससे रिलेटेड जो सेटिंग्स होती हैं वो हम लोगों ने देखी थी। और नेविगेशन ऑप्शन में जाके आप अपने Scenario को अगर रिक्वायर्ड है तो आप डिलीट भी कर सकते हैं और अगर आपको रिक्वायर्ड है तो उसमें हम लोग एडिट भी कर सकते हैं। तो ये ऑप्शंस हम लोगों ने देखा था। तो Scenario अगर हम लोग यूज ना करें और हमें अगर what if analysis type करना है देन हमारे पास एक और ऑप्शन होता है, that is your multiple operation, यानी कि हम लोग मल्टीपल ऑपरेशन का यूज कर सकते हैं किसी भी डेटा को what if analysis करने के लिए। यानी कि किसी भी एक, जैसे मैंने कहा कि आप वेरिएबल कोई क्वांटिटी रखते हैं उसके रेस्पेक्ट में आप रिजल्ट देखते हैं कि क्या रिजल्ट हो सकता है। सो वो उसका दूसरा सिमिलर जो आपके पास ऑपरेशन होता है उसे हम बोलते हैं मल्टीपल ऑपरेशन। और मल्टीपल ऑपरेशन परफॉर्म कैसे करने हैं वो आज हम लोग सीखने वाले हैं। तो वीडियो को आपको बहुत ही ध्यान से समझना है, ओके। जो मैं आपको प्रोसीजर सिखाऊंगा उसको अच्छे से समझना है। नंबर सेकंड थिंग कि जो प्रोसीजर है वो आपका spreadsheet बेस है। तो जब हम जब इसके प्रैक्टिकल सेशंस हम लोग अपलोड करेंगे तो हो सकता है आपको चीज़ें और ज़्यादा क्लियर हों, ओके। सो अगर एग्ज़ाम बेस की मैं बात करूँ तो आपको ये प्रोसीजर समझना ज़रूरी है क्योंकि आपको एग्ज़ाम में थ्योरेटिकल बेस लिखना होता है। नाउ करना क्या है आपको, देखिए Scenario हम लोग यूज नहीं करेंगे अभी यहाँ पे, हम लोग क्या करेंगे मल्टीपल ऑपरेशन टूल का यूज करेंगे, ओके। और मल्टीपल ऑपरेशन टूल को क्रिएट करने के लिए आपको क्या करना है, फॉर्मूला एरे क्रिएट करनी है। फॉर्मूला एरे का मेरा मीनिंग है पहले आप एक पर्टिकुलर कोई फॉर्मूला सेट बना लें और वो फॉर्मूला सेट जो है फॉर्मूला एरे वो कैसे बनानी है वो मैं आपको अभी समझाऊंगा, राइट। नाउ और दूसरी आप एक सेपरेट सेट ऑफ सेल बनाएंगे जिसके अंदर हम लोग हमारा अल्टरनेटिव रिजल्ट जो हम चाहते हैं कि आपका पर्टिकुलर उस फर्स्ट फार्मूला बेस पे आपका इम्प्लीमेंटेशन हो जाए, सो वो हम लोग क्रिएट करेंगे। यानी कि आपको दो एरे क्रिएट करनी होंगी। First is your formula base जिसमें आप लोग फार्मूला इंप्लीमेंट करेंगे और फिर उसको यूज़ करेंगे दूसरी आपके सेल के अंदर। तो आप दो एरे आप यहाँ पे बनाएंगे। फार्मूला एरे का मेरा मीनिंग है जिसमें हम लोग फार्मूला लिखेंगे जो हमें रिक्वायर्ड है, right. So although the tools is not listed among the functions, it is a function that act on other functions, allowing you to calculate the different result without having enter and run them separately. So यहाँ पे ये बताया है कि जो मल्टीपल ऑपरेशन जो टूल है आपके पास वो फंक्शंस में आपको शायद नहीं मिलेगा, ओके। और लेकिन हम लोग उसको यूज़ कैसे करेंगे, क्योंकि उसमें हमें क्या करना होता है, हम जो आपका ऑलरेडी गिवन रिजल्ट है उसको हम लोग यूज करते हैं। सो हम उसको सेपरेटली रन करवाएंगे। कैसे रन करवाएंगे मैं अभी बताने वाला हूँ आपको। So to use multiple operation tool you need to two arrays of cells. आपको दो सेल ऑफ एरे बनानी है। फॉर एग्जांपल आपने एक सेट ऑफ एरे बना लिया, दूसरा आपने दूसरे कॉलम में डिफरेंट वैल्यूज लिख ली जिसके रेस्पेक्ट में आपको रिजल्ट चाहिए। तो जो आपने यहाँ पे फॉर्मूला इंप्लीमेंट किया है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे सम करना है या प्रॉफिट आपने कैलकुलेट किया है, उस प्रॉफिट में अगर आप क्वांटिटी को चेंज कर दें तो उस क्वांटिटी बेस जो डिफरेंट आपकी क्वांटिटीज़ हैं उसकी आपने अलग सेल बना लिया, उन क्वांटिटीज़ के बिहाफ पे जो यहाँ पे प्रॉफिट कैलकुलेट हो गया, तो यहाँ भी हम लोग चाहते हैं कि अगर आपकी क्वांटिटी चेंज हो तो रिजल्ट क्या आएगा, that is what if analysis. Okay, वो हम लोग चेक करेंगे यहाँ पे। जब एग्जांपल से समझाऊंगा तो और क्लियर हो जाएगा। ओके, सो करना क्या है, सिंपल वे में आपको दो एरे क्रिएट करनी है। एरे का मीनिंग है set of contiguous cells. Okay, the first array contains the original, okay, default values, जिसमें हम लोग फॉर्मूला हमारा लगाएंगे, and the formula must be in a range, right. Now second array is a formula array, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, it is created by entering variable alternative values. Variable alternative values का मीनिंग क्या है कि दूसरी जो एरे बनाएंगे उसमें हमारे पास डिफरेंट एक या एक से ज़्यादा ऐसी एंटिटीज होंगी जो चेंज हो रही हैं, और उन चेंज के रेस्पेक्ट में हम अपने फॉर्मूला बिहाफ पे चेक करेंगे हमारा, अगर प्रॉफिट कैलकुलेट करें तो प्रॉफिट, या फिर आप जिस बेस पे आप एनालिसिस कर रहे हो वो आप यहाँ पे करेंगे। So once the variable value are created, you are multiple operation tools to specify the formula you are using as well as original value altered by the variable. So the result is the outcomes of the formula using each variable. तो ये मैं आपको स्पेसिफाई कर देता हूँ कि ये जो पैराग्राफ है इसका मीनिंग क्या है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपने एक एरे बनाई, उसमें क्या है, आपने सेलिंग प्राइस लिख दिया, कॉस्ट प्राइस लिख दिया, और आपने यहाँ पे प्रॉफिट कैलकुलेट कर लिया। नाउ ये जो प्रॉफिट कैलकुलेट किया है इसके, इसमें मैं कहता हूँ कि मेरे पास यहाँ पे क्वांटिटी आपने ली है कि कितनी क्वांटिटी पे आपने सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस कैलकुलेट किया है। नाउ जो दूसरा आपका सेल है उसमें जो क्वांटिटी है वो आप वेरी कर रहे हैं, कभी आपका 500 है, कभी आपका 5000 है, ओके, कभी आपका 2000 है। सो, जब आपका 500 क्वांटिटी होगा देन प्रॉफिट क्या होगा, 5000 होगा देन प्रॉफिट क्या होगा, 2000 क्या होगा तब प्रॉफिट क्या होगा। ये आपकी कॉमन है, ये आपकी फिक्स है कि ये तो कॉस्ट प्राइस वही रहेगा, सेलिंग प्राइस वही रहेगा। सिर्फ क्या कर रहे हैं हम लोग, क्वांटिटी के अंदर चेंज कर रहे हैं, और जो प्रॉफिट हमने कैलकुलेट किया है वो अब मैं चाहता हूँ कि इनके रेस्पेक्टिव जो आपकी क्वांटिटी चेंज हो रही है इनके रेस्पेक्टिव आपका रिजल्ट क्या होगा वो आप कैलकुलेट करना चाहते हैं। सो, शायद आपको क्लियर हो गया होगा। अभी एग्जाम्पल करेंगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा।
Now so multiple operation tools can use any number of formulas but only one or two variable. With one variable you add different values in the variable. और उस कॉलम या रो जो आप कर रहे हैं उसके राइट राइट में आप यूज कर सकते हैं उसको, और रो कर रहे हैं तो उस रो के बिलो आप उसको यूज कर सकते हैं, right. Now with two variable the value of one variables are use in column label and value of the other variable is use in row label. So अगर आपको सेटअप करना है इसका मल्टीपल ऑपरेशंस का, that is sometimes first time जब आप करो हो सकता है आपके लिए कंफ्यूजिंग हो, बट अगर उसको वन और टू टाइम आप परफॉर्म करेंगे देन आपके लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि इससे आपको what if analysis करना और आसान हो जाता है। फर्स्ट टाइम समझने में हो सकता है दिक्कत आती है। सो करना क्या है उसके लिए अगर आपको आ, समझना है तो आप इसका यूज कर सकते हो। जैसे हम लोगों ने Scenario में किया था, टूल्स में जाके डिटेक्टिव पे क्लिक करेंगे तो उससे क्लेरिफाई हो जाएगा कि किस तरीके से आपकी वैल्यू चेंज हो रही है with respect to your formula. Okay, so formula को इम्प्लीमेंट करने के लिए आप क्या करेंगे, एक सिंपल कॉलम और रो पे अगर मल्टीपल ऑपरेशन परफॉर्म करना है आपको, तो यहाँ पे एक एग्जांपल से इसको समझ सकते हैं हम लोग। ओके, फॉर एग्जांपल आप कोई ऑर्गेनाइजेशन है या कंपनी है जो टॉयज प्रोड्यूस करती है, ओके, खिलौने बनाती है। आप डॉलर को रुपीस समझें और उसकी जो कॉस्ट है, सेलिंग कॉस्ट है, वो टेन रुपीज़ है, यानी कि दस रुपये में हम उसको सेल करते हैं, जबकि वो कितने में बन के तैयार हो जाता है, टू रुपीज़ में बन के तैयार हो जाता है। सो, जो आपकी सेलिंग प्राइस है वो हम लोगों ने बी वन सेल के अंदर लिख दिया, और जो आपकी कॉस्ट प्राइस है वो आपने आपकी बी टू सेल के अंदर उसको लिखा है। नाउ आपके पास एक फिक्स कॉस्ट है कि आपको ईयरली जो है टेन थाउजेंड रुपीज़ जो है उसमें आप क्या कर रहे हैं, उसको सेल कर रहे हैं। So how much profit will you make a year if you particular number of toys. अगर आपकी क्वांटिटी टॉयज़ की है वो कुछ इस तरीके से है कि हो सकता है टू हंड्रेड है या थ्री हंड्रेड है या फाइव हंड्रेड है, तो उसके रेस्पेक्ट में आपको ईयरली प्रॉफिट क्या होगा वो आपको बताना है। सो क्वेश्चन समझ आ गया होगा। देखो मैं बता देता हूँ किस तरीके से है। आपने क्या किया, यहाँ पे सेलिंग प्राइस लिख दिया कि एक टॉयज़ आप जो है वो टेन रुपीज़ में सेल करते हैं। दूसरा आपने उसका जो है कॉस्ट प्राइस लिख दिया कि वो बन के कितने में तैयार होता है, टू रुपीज़ में होता है। मैं डॉलर की जगह रुपीज़ यूज कर रहा हूँ, ठीक है। एंड जो फिक्स आपका, आपका टोटल कॉस्ट जो होता है, फिक्स कॉस्ट जो है ईयरली साल का जो है वो कितना है, टेन थाउजेंड है।
ओके, ये आपका टोटल कॉस्ट है, या मैं कहूँ टोटल सेलिंग प्राइस है। ओके, नाउ अब, अब अगर आपका जो क्वांटिटी है, मान लो टू थाउजेंड आपके पास टॉयज आपने सेल किए हैं, ओके, क्वांटिटी, देन आपका प्रॉफिट क्या होगा। और प्रॉफिट कैलकुलेट करना के लिए आप करेंगे क्या, देखिए प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करते हैं कि क्वांटिटी आपकी क्या है। फॉर एग्जांपल बी फोर में आपने क्वांटिटी टू थाउजेंड लिख दी, यानी कि टू थाउजेंड आप जो है ईयर में मैन्युफैक्चर कर रहे हो टॉयज। नाउ उनकी क्वांटिटी क्या होगी, क्वांटिटी क्या होगी टू थाउजेंड, और प्रॉफिट क्या होगा, selling price minus cost price. Okay, now आपका टोटल जो अमाउंट आएगा वो कितना आएगा, टू थाउजेंड जो क्वांटिटी है उसको मल्टीप्लाई करेंगे आप प्रॉफिट से, प्रॉफिट कितना आएगा, selling price minus cost price, और सेलिंग प्राइस कितना है टेन और कॉस्ट प्राइस कितना है टू, तो आ जाएगा एट, एट इंटू टू यानी कि आपका कितना हो जाएगा सिक्सटीन थाउजेंड। लेकिन आपका जो ईयरली जो आपने आपकी जो फिक्स कॉस्ट थी कि वो कितनी थी कि टेन थाउजेंड आपने खर्च किया है, तो अगर माइनस कर दिया जाए टेन थाउजेंड जो आपका चार्ज लगा है आपको टॉयज को बनाने में ईयरली, तो अगर वो टेन थाउजेंड है देन आपका जो प्रॉफिट निकल के आएगा वो कितना आएगा, सिक्स थाउजेंड आपका प्रॉफिट आएगा। तो हो सकता है अगर आपको इस फॉर्मूला में कोई डाउट है तो वो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है, मैथमेटिक्स फॉर्मूला है कि प्रॉफिट निकालना है। ओके, जो ये फिक्स कॉस्ट दे रखी है वो टेन थाउजेंड दे रखी है कि साल में उसको खर्चा कितना करना है, सिर्फ टेन थाउजेंड का करना है, और उसको जो टू थाउजेंड अगर उसने टॉयज़ बनाए हैं तो उसका जो टोटल अमाउंट बनेगा वो कितना बनेगा, two thousand multiply by selling price minus cost price, यानी कि जो उसका प्रॉफिट आ रहा है एट आपका प्रॉफिट आ रहा है, तो टोटल सिक्सटीन थाउजेंड जो है वो क्या बन रहा है, उसका टोटल अमाउंट बन रहा है, और उसमें से जो उसका मैन्युफैक्चरिंग अमाउंट है टेन थाउजेंड अगर उसको सब्सट्रैक्ट कर दिया जाए तो आपका सिक्स थाउजेंड बचेगा, वो क्या हो जाएगा, उसका टोटल प्रॉफिट हो जाएगा। तो अगर आपको यही जैसा कि हम लोगों ने बताया कि आपका बी फोर में क्वांटिटी लिखा है, इसमें इस पर सेलिंग प्राइस लिखा है, बी टू सेल के अंदर डायरेक्ट प्राइस लिखा है, और फिक्स प्राइस आपने टेन थाउजेंड बी थ्री में लिखा है, तो अगर आप उसके नीचे वाली सेल के अंदर रो नेक्स्ट आपका जो सेल है उसमें अगर कैलकुलेट करना चाहते हैं क्या प्रॉफिट, तो आपको कैसे लिखना होगा, ये फॉर्मूला आपको लिखना होगा B five equals to B four into B one minus B two minus B three, वो इस फॉर्मूला को डिनोट कर रहा है, और ये फॉर्मूला हम यो हमें लिखना होगा नेक्स्ट सेल में बी फाइव के अंदर। अगर आप ऐसा लिखते हैं, नाउ आप मल्टीपल ऑपरेशन की हेल्प से क्या करेंगे, अगर आपकी जो क्वांटिटी है वो चेंज होती है 500 टू 5000, यानी कि 500, 1000, 1500, 2000, 2500, 3000, सो अगर आपकी क्वांटिटी चेंज होती है तो प्रॉफिट पे क्या फ़र्क पड़ता है वो हमें स-, कैलकुलेट करना है, that is with the help of multiple operation. So वो आप क्या करेंगे, आप एक रेंज जो आप जिसमें आपको कैलकुलेट करना है एम्प्टी सेल की, वो आप सेलेक्ट कर लेंगे और उसमें आप क्या लिखेंगे, डेटा में मल्टीपल ऑपरेशन में जाएंगे और मल्टीपल ऑपरेशन में आपको फॉर्मूला लिखना होगा जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए, देखो जो मैं आपको समझाने वाला समझा रहा था वो यहाँ पे है। देखिए बी वन सेल के अंदर क्या है, जो आपका सेलिंग प्राइस है, कॉस्ट प्राइस आपका बी टू सेल के अंदर, बी थ्री में आपका क्या है, टोटल कॉस्ट क्या है, और ये जो आपकी हाईलाइटेड है एक्टिव सेल जो बता रही है ये क्या है, वेरिएबल है। वेरिएबल का मेरा मीनिंग ये आपकी क्या है, क्वांटिटी है। और क्वांटिटी जो है, आप अगर क्वांटिटी इस तरीके से चेंज होती है आपकी क्वांटिटी, तो हम यहाँ पे चाहते हैं कि हमारा क्या आ जाए, रेस्पेक्टिव रिजल्ट आ जाए कि आपको क्या प्रॉफिट होगा। ठीक है, सो बात करते हैं, अगर आप यहाँ पे फॉर्मूला लगाते हैं बी फाइव सेल के अंदर, तो इनके रेस्पेक्टिव आपका जो आंसर आता है वो कितना आता है, सिक्स थाउजेंड आता है। ओके, जो मैंने अभी आपको बताया था कि आपको क्या करना है, two thousand multiply by ten, ten minus two minus ten thousand, तो वो आपका आएगा सिक्स थाउजेंड कैलकुलेट हो गया है, ये हमने अभी अभी देखा था। सो अगर आपको मल्टीपल ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो जैसे ही आप इन सेल्स को सेलेक्ट करेंगे, ओके, सो आपके पास डेटा में जाके मल्टीपल ऑपरेशन करेंगे तो इस तरीके की विंडो ओपन होगी। उसमें आपको यहाँ पे फॉर्मूला में क्या पास करना है, जो आपने यहाँ बी फाइव में फॉर्मूला लगाया है सिक्स थाउजेंड कैलकुलेट करने के लिए, वो यहाँ लिखेंगे। और कॉलम इनपुट में क्या लिखना आपको, बी फोर सेल लिखनी है। कॉलम इनपुट में लिखने हैं जो आपकी वेरिएबल रहेगी सेल, और वो क्या रहेगी, वो आपकी एंटी क्वांटिटी रहेगी। तो क्वांटिटी का एड्रेस क्या है, बी फोर, और डॉलर बी डॉलर फोर इसलिए लिखा है क्योंकि आपकी यहाँ पे वेरी होगी, आपकी डिफरेंट आपका जो क्वांटिटी है वो चेंज होगी। नाउ अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये देखिए आपका फॉर्मूला कुछ इस तरीके से लिखा हुआ दिखेगा आपको, और यहाँ पे आपके पास जो है रेस्पेक्टिव आंसर आ जाएगा। देखिए 500 अगर आपकी क्वांटिटी होगी तो आपको 6000 का लॉस होगा, अगर 1000 क्वांटिटी आप बना रहे हैं तो 2000 का प्रॉफिट होगा। और जो हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया था वो कितने के लिए किया था, 2000 के लिए, और आपको प्रॉफिट कितना होता है, 6000। तो यहाँ पे भी देखिए 2000 आपके पास क्वांटिटी जब है तो आपको सेम ही आपका रिजल्ट आ रहा है, तो रिजल्ट डिफर नहीं कर रहा है। इसका मतलब आपका जो एनालिसिस है वो सही है कि 2000 एंटिटी है तो आपका प्रॉफिट कितना दिखा रहा है, 6000। इन अ सिमिलर वे अगर आप 5000 एंटिटीज़ बनाते हैं, टॉयज बनाते हैं 5000, सो आपका प्रॉफिट क्या होगा, 30,000 प्रॉफिट होगा। सो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, मल्टीपल ऑपरेशंस का यूज कर सकते हैं।
किसी भी what if type question को प्लान करने के लिए। और Scenario अगर आप यूज नहीं करना चाहते हैं तो ये आपके पास बेस्ट ऑप्शन होता है कि आप मल्टीपल ऑपरेशन की हेल्प से क्या कर सकते हो, रेस्पेक्टिव रिजल्ट चेक कर सकते हो। यही काम हम लोग Scenario में कर रहे थे, जो कि आप मल्टीपल ऑपरेशन से भी परफॉर्म कर सकते हो। सो नेक्स्ट सेशन में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा कि अगर आप सेवरल फार्मूला साइमल्टेनियसली यूज करते हैं कैलकुलेशन के लिए तो वो आप कैसे कर सकते हैं। So keep studying, keep watching, keep learning and share with your friends. जो आप लोग, जो दोस्त आपके 10th क्लास में स्टडी कर रहे हैं उनके साथ शेयर कीजिए, और जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम लोग पूरा सिलेबस करेंगे, उसके बाद एग्जाम्स भी लेंगे। और यूनिट 1 प्रिपेयर कर लीजिए, उसका एग्जाम होने वाला है। Thank you.